हेललो गाइज, वेलकम बैक तू दे इवल तेल्स, जिसमें आज आप देखोगे एक कन्नड हॉरर मोवी करवा, जिसन नवनीत ने डारेक्ट हिया है। सिनॉपसिस की बात करें तो ये मोवी टू स्टोरीज को पैरलली लेकर चलती है। फिर आके कैसे चलकर मर्ज होती है, वो देखना इंटरस्टिंग पार्ट है। तो फिर कहानी शुरू करते हैं, तो मोवी की शुरूआत में ही हम एक NRI को देखते हैं, जो अपना पुष्टैनी राज पैलिस, जो की बैंकलोर से 80 किलोमेटर दूर एक गाउम में मौजूद है, जो की 300 साल पुराना होता है। NRI अकेले नहीं आथा, वो अपने साथ मीडिया वालों को और मीडिया वाला रिपोर्टर किसी गूरू जी को साथ लाया था, क्योंकि वह पैलिस काफी पुराना था, और गाउम वालों ने भी चितामनी दी हुई थी। पैलिस तो बड़ा ही विराना और सुनसान था, और ये तो पक का मालूम पढ़ रहा था किसमें किसी न किसी इविल एंटिटी का जमावड़ा है। वही सीन शिफ्ट करता है और हम एक लड़की को किटनाप देखते हैं, जसका नाम अमरूता होता है, जिसे उसी के भाई तिलक ने और उसके दोस संजना, रोहित और चंदन ने मिलकर किटनाप्ट कर रखा था, लेकिन जल्दी अमरूता जान जाती है कि इन सब के पीछे उस भागने वाली है, अब मरता क्या ना करता, I mean करती और वो भी अपने भाई के साथ मिलकर प्लान को अंजाम देती है, उधर पैलेस में घुसकर मीडिया वाले पैलेस को हॉंटिड बताने में लग जाते हैं, तब ही कैमरमेन प्रिंटू को रिपोर्टर के पीछे एक हाथ दि पहले तो उसे कुछ नहीं मिलता, पर उपर जाने पर मशीन में हल्चल पैदा हो जाती है, मतलब कि इसने भूत के टेरिटरी को लांग दिया है, आगे बढ़ने पर लड़की की रोनी की आवाज भानक मोड लेने लगती है, तब ही दरवाजे से जाकने पर रिकलाइनर चेर खुद बखुद मूव करते रहती है, अब की बार भूतनी ने अपने लाल आँखों से उनको देख लिया था, उसे देख सब उल्टे पाउं धूती गमचा उठा कर भागने लगते हैं, बूतों का भी अजीब है, एक तो सालों से पैलस पर बेजा कपजा करके बैठते हैं, उपर से आख अलग दिखाते हैं, खैर, दूसरी ओर हम देखते हैं चांडाल चौकरी को उनके बाप से पूरे 10 करोड बरामत कर लिया हैं, लेकिन जैसे ही वो निकल रहे होते हैं कि कार हो जाती है बिकार, और होने वाली थी रात, तो अमरुता आइडिया दे दिया है, कि क् पतला रास्ता होता है, उसके आगे एक और दर्वाजा मिलता है, जिससे वो सारे हॉल में पहुचते हैं, जहां का मनजर काफी भयावर था, संधिया तो भागना चाहती थी, पर तिलग सब को रात बिदाने का कहकर, लाइट्स ओन करने चला जाता है, वही संधिया अपने प नजर जमीन पर पढ़े एक किताब पर पढ़ती है, जिससे तिलग उठा कर लाता है, जो कि कननट भाषा में लिखी हुई थी, और वहां सिर्फ चंदन को ही आती थी, वो जिद कर किताब शीन कर पढ़ने वाला होता है, कि एक पक्षिया कर सब को डरा जाती है, वो सारे मिल कर फिक किताब को खोलते हैं, जिसमें इसी राजमहल की तस्वीर होती है, और दूसरे पढ़ने पर एक औरत की तस्वीर होती है, जिसका नाम वैदही होता है, वैदही का जन्म 1948 वो मौत 1974 में हुई होती है, अब हम वैदही की कहानी जानते हैं, जिसका जन्म मूल लक्षत्र में हुआ होँधा है जो चन्र लेते ही अपनी मांगी की मौत की वज़ा बंदी है ऐसा वहां के गाउवालों से सुननों को मिलता है यह कहते हैं शकुंतलगा देवी को वैधही जरह भी पसंदना थी पर बेटे मोहन के जित के आगे वो मान जाती है असल में राजमहल शकुंदला देवी का होता है जिसकी बहु बन कर वैधी ही आती है इसे पहले की वैधी की पैर महल पर पड़े उसके ससुर को काडियाक अरेस्ट पर जाता है फिस सुबर जब आरती की थाली लेकर शकुंदला देवी आती है तो उसे देख आरती की लौ भी बुच जाती है घर वालों के साथ उसका ताना कसना और ये सारी घटनाय दे वैधी ही बहुत मायूस हो जाती है इसके बाद तो एक की बाद एक अप्शकुंद होने लगता है जैसे सालों से चली आरी जमीन का फैसला किसी नागेश के पक्ष में चला जाता है वैधी की ननन की शादी तूट जाती है वैधी के साथ क्या हो रहा है? क्यों हो रहा है? बस वो इसी सोच में पढ़कर उदास रहने लगती है दूसरी तरफ उसकी ननन जैया, शकुंतला देवी और मामा जी भासकर मिलकर प्लान बनाते है किस मन्हूस वैधी को जान से मार देते है क्योंकि वैधी को देकर इन तीनों के छाती में साब जो लोटने लग जाता था एक रोज मामा जी गड़ित से मुहन को मसका लगा कर उसे बैंगलोर में जहांज डूग गया का जहांसा देकर भेज देते है मुहन के जाते ही जय सारे नौकरों को छुटी दे भगा दे दिये और फिर शुरू होता है इनका आतंग पहले तो वो नौकरानी के हाथों वैधे ही को सूर्य वन्शम वाली खी यानि की जहरीली दूद पिला देते हैं और बाद में उसकी तब्यद बिगरने पर उसे कुछ ठीक नहीं लगता वो मदद के लिए बुकारते रहती है जिसे पंडित सुनता है पर उसे महल में प्रवेश नहीं देते मामा जी और जया मौक अपाकर वैधे ही की कमरे को ताला लगा देते हैं जिसे के वो वहीं तड़ब तड़ब के बेचैन होकर मारी जाती है वो तीन दिनों तक बेतहाशा चिलाते रही पर किसी ने दर्वाजा ना खोला वैधे ही की मरते ही मुहन की यादाश चले गई वैधे ही तो मर गई पर उसकी आतमा पूरे महल में गेडी माते फेती है और जो कोई भी उसके मौत के जिम्यदार थे सब को मार ढाल दिये और आज तक वैधे ही की आतमा अपने पदी के याद में इस राज महल में हांड रही होती है किताब कहानी से बाहर आते ही चंदन खुद को अकेला पाता है पर सारे लोग मिलकर उसके साथ प्रैंक कर रहे होते हैं चंदन की इतनी फटी कि वो अपने हक का पैसा लेकर बस भागना चाता था सब चंदन को समझा रहे होते हैं कि सब किस से कहानी है तब ही लाइट चली जाती है तो रोहित लाइट ठीक करने जाता है जहां उसे वैदही की आत्मा दिख जाती है जैसे ही वो लाइट बंद करता है वैदही दिखती है लेकिन लाइट ओन करते वो कायब हो जाती है फिर सब वैदही को भूल कर उसी के महल में ठंडी ठंडी बीयर खड़काने लगते हैं चंदन सब का एंटेटेमेंट कर रहा होता है उसी बीश रोहित बाथरूम के लिए जाता है जहां उसे अमरुता की लाश दिखाई देती है वो भाग कर सब को ले आता है जिसमें चंदन संजना तिलक थे लेकिन अमरुता नहीं अब सब घबरा जाते हैं और अमरुता को ढूरने लगते हैं उसे बीश दिलक के पीछे से आत्मा गुजरती है और संजना को भी एनाबेला की मा मिल जाती है थोड़ा आगे बढ़ने पर एक क्रीपी सा हाथ संजना को टच करता है जैसी ही वो पलटती है गायब वो एक कमरे में जाती है जहां पियानो आटोमेटिकली प्ले होने लगता है जिसमें म्यूजिक के अप साथ रोने की आवाजे भी आती है संजना को फिर किसी ने टच किया फिर वो पलटती है और इस बार उसका सामना अमरुता की भूट से होता है वो बिहोश होने ही वाली थी कि सब आकर उसे बचा लेते हैं संजना को संभालतो है तिलक उसे ले जाता है और चंदन और रोहित लापता अमरुता की तलाश में जोट जाते हैं बातो ही बातों में चंदन अलग होकर वैदेही की कमरे में प्रवेश कर जाता है जहाँ पर उसका सामना वैदेही की आत्पा से होता है वो गिरते परते ये बाते सब को बताता है अब तक ओलमोज सभी ने भूत दर्शन कर चुका है सिवाए तिलक के ना चाहते हुए भी तिलक को यकीन करना पड़ता है क्योंकि साक्षात वैदेही खुद अपना दर्शन करा देती है उसे देख सब बाहर भागते है पर बाहर आते ही अमृता हेल्प हेल्प की गुहार लगाने लगती है फिर उसे बचाने सब अंदर चल देते है अवाज का पीछा करते हुए अमृता तक पहुन जाते है जहां उसके हाथ बंदे थे अमृता कहती है उसे किसी ने कितना आप कर रखा था उसे बचा कर जब हौल तक आते हैं तो रोहित को भूत ने अल्मोस्ट मार ही दिया था मरता हुआ रोहित सब को वौन करता है कि अमृता पोजेस्ट है और वो मारा जाता है अमृता संजना तिलत बाहर की और भागते हैं और चंदन पैसे लेने को पैसे तो ऐसे मिलते हैं एक धमाके के साथ कि पूरे नोट छितर बितर हो जाते हैं और देखते ही देखते सारे पैसे जलने लग जाते हैं। पैसे जाए तो जाए, जान बचाने को सब जैसी बाहर भागते हैं, में डोर खुद बखुद बंध हो जाता है। फिर एक-एक कर वैदही की आत्मा सब को बारी-बारी से कूटने लगती हैं। और अमरुता को पोजेस कर लेती हैं। लेकिन चान के बाहर आते ही वो नौर्मन हो जाती हैं। लेदेकर जान बचा कर सब बाहर निकल आते हैं। और इतिफाक से अमरुता से गारी शुरू हो जाती हैं, जिसमें रातो रात चारो भाग निकलते हैं। उसकी तीन दिन बाद कुछ वसूली करने वाले तिलक से पैसा मांगते हैं और तिलक बिजनस के नाम से पैसा अपने पापा से मांगता है पर वो नहीं दे दे। उधर अमरुता को छोड़ने एरपोर्ट तिलक जाता है और लोटते हुए अमरुता कार की तिलक को दे देती हैं तिलक को कार में बैठते ही याद आता है कि कार की तो उसने रोहित को दी थी पर अमरुता के पास कैसा है वो जब चेक करता है तो पाता है अमरुता अपने पिपस चेक करता है उसे याद आता है यह पिपस थो उसने रोहित के पास देखा था और यहां रिवील होता है सारा ट्विस्ट और वो पूरी बात समझ जाता है कि यह सारा प्लैन रोहित का था जिसमें अम्रूता भी शामिल थी दोनोंने भूत के नाम पर उसे और उसके को बकरा बनाते हैं उधर कैमरामेन पिंडू को होश आ चुका था और मीडिया वाले उससे मिलने जाते हैं तो देखते हैं वो अब तक घबराया हुआ होता है उसे रिपोर्टर एक तस्वीर दिखाता है जिसे देख वो और घबरा जाता है क्योंकि उसने सच में वैदही के भ करते लेकिन आज वैदही की डेथ एनिवर्सरी थी तो वो भी वैदही की शिकार बन जाते हैं तो यह थी मूवी करवा जो कि यूटूब पे अविलेबल है तो कैसा था मूवी कमेंट करके ज़रू बताए अब मिलते हैं नेक्स्ट ब्रेकडाउन में तब तक ले गुद्ब करी लेकर वभी को अब मिलते हैं तो ङेगी करा अष्वागन में पूटब।